गुड मॉर्निंग्स ट्रेंट्स आज हम कर रहे हैं शिक्स्त क्लास से टॉपिक हमारे रहेगा वॉल नंबर शैकिन एक्सरसाइज यहाँ पे आपके पास 529 प्लस यहाँ पे ब्लैंक्स दिया गया है 529 प्लस 398 यहाँ पे हमारे पास सेम नंबर फिल अप कर देंगे 398 यह हमा क्लोजर प्रॉपर्टी क्लोजर प्रॉपर्टी के अंदर क्या होता है कि आपके पास कोई भी दो वॉल नंबर हैं जैसे A एंड बी वॉल नंबर एंड बी आपके पास दो वॉल नंबर हैं यहाँ आपने उनको एड़ कर दिया यह प्लस बी किया और आपके पास जो रजल् एक और प्रॉपर्टी है यह आपकी क्लोजर प्रॉपर्टी अंडर एडिशन के अकॉर्डिंग हम करवा रहे हैं यहाँ पे एक और प्रॉपर्टी कॉमुटेटिव की नाम से आती है कॉमुटेटिव प्रॉपर्टी इस प्रोपर्टी में आपके पास क्या है कि जैसे कोई भी दो नमबर हैं A प्लस B, A भी ओल नमबर, B भी ओल नमबर इक्वल होगा आपके पास B प्लस A तो इस टाइब की जो प्रोपर्टी आती है उसको हम बोलते हैं कॉमुटेटिव प्रोपर्टी तो यह हमारे पास जो fill in the blanks किया है यह commutative property के according है भी next एक और property है associative associative property क्या है यहाँ पे आपके पास तीन नमबर आते हैं जैसे A, B, C तीन आपके पास जैसे wall number है क्योंकि हमारे topic wall number का है तो wall number से related करुआ रहे हैं भी यह आपके पास A, B, C दिन नमबर है यहाँ आपने add कर दिया पहले A, B, B, C जैसे फैस्ट में आपने किया कि यहाँ पे bracket यूज कर लिया A, B, C को add करें यहाँ प्लस में C किया यह equal आना चाहिए आपके पास A, B, C, यहाँ पे आपके पास bracket यहाँ पहले B और C को add करेंगे इसमें पहले A और B यह यह दोमें कंडिशन आपके पास equal आती है तो इस property को बोलें हमें associative property एक आपके पास property जो है वो है addition property of 0 0 की भी property है जैसे यहाँ पे मैं लिख दिता हूँ fourth property आपकी 0 प्लस में कोई भी एक नमबर दे दिया 0 में कुछ add करेंगे हमारे पास क्या आएगा 0 प्लस A करो या A प्लस 0 करो कोई फरक नहीं पड़ेगा आपके पास यहाँ पे result आपका A ही आएगा यानि वह ही वोल नमबर आजे यह आपके बोलते है इसको आप बोलते हैं nis additive इस यह आपके पास है उस प्रॉपरटी इसी बेस पे हमारे यह फिलिंदा भ्लैंक फिल ब्रीकिन प्रॉप करेंगे नेक्स्ट हमारे पास जो प्लस आपने अभीज़े से प्रॉपरटी में किया है zero add करने से कोई फ्रक नहीं पड़ेगा additive identity की according यहाँ पर 115 आजेगा next हमारे पास है 10,000 पलस यहाँ पर क्या करें कि आपके पास 10,000 आजेए एक आपके पास है additive identity जिसमें zero add करने से कोई चेंज नहीं होगा तो यहाँ पर आपके पास आजेएगा जिरो next एक और पार्ट देखते हैं 12 प्लस में 47 प्लस में 88 इज इक्वल टू 100 प्लस में यहाँ पर हमें चेक किया इन दोनों का सम आपके पास बनता है 100 तो आपके पास क्या add गरेगी आपके इक्वल हो जाएगी यह आपका रहेगा 47 नेट्स पार्ट अमारे पास बिलिंदा ब्लेंक ची है 39 प्लस में 20 इसारी 201 प्लस 18 यहाँ पे इक्वल होगा 39 प्लस में 201 प्लस यहाँ पे क्या गरें देख़़, 39 है यह आज कहा प्लस 18 यह प्लस 18 यह property आपकी रहेगी associative property next part में हमारे पास पुछेगे find the sum इनका sum करें तो sum आपके पास आएगा 700 यहाँ से इनका sum किया इनका भी आपके पास same are they same? yes, बिल्कुल same है which property of the addition a plus b equal है b plus a यानि commutative property रहेगी यहाँ पे commutative property of addition commutative property of addition यह आपका किसन था second भी अच्चके है next देखते हैं को और next मारे पास find each of the sum इनका sum करेंगे आपके पास यहाँ पे आएगा यह आपके पास 40,326 next का चेक किया आपका यही सम रहेगा 40,326 are they equal? बिल्कुल लिखेंगे yes फिर पुछे गए which property? तो यहाँ पे property रहेगी आपकी तीन नमबर हैं a plus b plus c a plus b plus c same रहेंगे तो यहाँ पे property का नाम रहेगा associative associative property of addition of addition next आपके पास multiple choice question है यह आपके पास एक strength है जो रिखता है 5 plus 24 plus 25 plus 6 इसको आपने लिखा 5 plus 25 इन दोनों की यहाँ पे आपने position change की गई है तो यह जो a plus b b plus a जो property होती है वो कौन सी property होती है वो होती है commutative यानि आपका b option right रहेगा next एक और देखते है next अब हमारे पास multiple choice question 18 plus में यहाँ पे 82 plus 8 यहाँ पे 18 plus 82 प्लस में 8 यानि a plus b plus c a plus b plus c यह आपके पास कौन सी property है associative property यानि आपका fourth option रहेगा next question करते है next question हमारे पास find a wall number p जो है एक wall number है यहाँ पे हमके ऐसा कौन सा number है जो p plus p करें तो p ही आजाए तो यहाँ पे आपके पास p जो रहेगा वो 0 रहेगा क्योंकि 0 plus में 0 करेंगे तो हमारे पास 0 ही आएगा तो p की वेली यहाँ पे 0 रहेगी यह थे हमारे कुछ question wall number से related नेक्स் वीदियो में next question करेंगे property से related भी होंगे तो यह दिख अपने आप तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं कि आत प्लेज सबस्क्राइब करें next video में next question देखेंगे तब दॉए Thank you